हेलो फ्रेंड्स, तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज का जो हमारा विषय है वो है हिंदी निबंध। तो निबंधों के ऊपर मैंने काफ़ी कुछ आप सभी को बता दिया है। तो अब जो है हमारा लास्ट ही टॉपिक इस पे चल रहा है, वो है निबंधकारों के द्वारा जो कथन कहे गए हैं। UPHESC में जितने भी निबंध लगे हुए हैं उन निबंधों के महत्वपूर्ण कथन, तो ये हमारा विषय है कि उन कथनों को हम जानें, क्योंकि परीक्षा में कथन भी पूछे गए थे। तो दो निबंध के ऊपर, यानी कि भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा लिखे गए जो दो निबंध हैं उनके कथन मैं करा चुकी हूँ। आज हम आगे के सारे निबंधों पे चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला जो निबंध है वो है प्रताप नारायण मिश्र जी का आप। तो इस निबंध में उन्होंने कौन-कौन सी चीज़ें जो है इम्पोर्टेंट है, चलिए पढ़ते हैं। तो पहला है, ले भला बताइए तो आप क्या है? आप कहते होंगे वाह आप तो आप ही हैं। यह कहा कि आपदा आई, यह भी कोई पूछने का ढंग है। पूछा होता कि आप कौन हैं तो बतला देते कि हम आपके पत्र के पाठक हैं। तो इसमें पूरा जो चर्चा मिलेगा वो आपको आप विषय के ऊपर मिलेगा कि ये आप वास्तव में होता क्या है। किस रोग की है आप, दवा न पूछिए। जिस आपको आप अपने लिए तथा औरों के प्रतिदिन रात मुंह पर धरे रहते हैं वह आप क्या है। अगला है, जैसे मैं शब्द अपनी नम्रता दिखाने के लिए बिल्ली की बोली का अनुकरण है, तू का शब्द मध्यम पुरुष की तुच्छता व प्रीत सूचित करने के अर्थ में कुत्ते के संबोधन की नकल है। पानी की ज्येष्ठता और श्रेष्ठता का विचार करके लोग पुरुषों को भी उसी के नाम से आप पुकारने लगे होंगे। आगे है, पानी में गुण चाहे जितने हो पर गति उसकी नीच ही होती है। तो क्या हमको मुंह से आप आप करके अधोगमी बनाया जाना बनाया चाहते हैं? हमें निश्चय है कि आप पानीदार होंगे तो इस बात के उठते ही पानी पानी हो जाएंगे और फिर कभी यह शब्द मुंह से मुंह पर ना लावेंगे। अगला है, प्रेम शास्त्र में कोई बंधन ना होने पर भी इस शब्द का प्रयोग बहुत ही कम वरंच नहीं के बराबर होता है। संस्कृत में एक आप्त शब्द है जो सर्वथा माननीय ही अर्थ में आता है। यहाँ तक कि न्याय शास्त्र में प्रमाण चतुष्टय, प्रत्यक्ष, अनुमान, उपमान और शब्द के अंतर्गत शब्द प्रमाण का लक्षण ही यह लिखा है कि आत्मदेशो शब्द, अर्थात आप्त पुरुष का वचन प्रत्यक्षादि प्रमाणों के समान ही प्रमाणिक होता है। अगला है, देवनागरी भाषा में आप्त शब्द उसके उच्चारण में सहजतया नहीं आ सकता, इससे उसे सरल करके आप बना लिया गया है और मध्यम पुरुष तथा अन्य पुरुष के अत्यंत आदर का द्योतन करने के काम में आता है। अगला है, मुसलमान भाइयों के लड़के कहते हैं अब्बा, और हिंदू संतान के पक्ष में बकार का उच्चारण तनिक भी कठिन नहीं होता। प्रेम समाज में आपका आदर नहीं है, तू ही प्यारा है। अगला है, आत्मा और परमात्मा की अभिन्नता या तदुप्रता कहीं लेने की नहीं जान पड़ती, पर बाह्य व्यवहार में अपने को आप कहने से यदि अहंकार की गंध समझिए तो यूँ समझ लीजिए कि जो काम अपने हाथ से किया जाता है और जो का बात अपनी समझ स्वीकार कर लेती है उसमें पूर्ण निश्चय अवश्य ही हो जाता है। एशिया की कई बोलियों में पकार को बकार व फकार से बदल देते हैं, जैसे पात बादशाह को पादशाह और पारसी फारसी। वैसे ही कई भाषाओं में शब्द के आदि में बकार भी मिला देते हैं। जिन शब्दों में आकार और पकार का फर्क संपर्क हो एवं अर्थ की श्रेष्ठता की ध्वनि निकलती हो, वह प्रायः समस्त संसार के शब्द हमारे आप्त महाशय व आप ही उलट फेर से बने हैं। आप ही को उचित कह होगा कि दमड़ी छाद छदाम की समझ किसी पंसारी के यहाँ से मोल ले आइए, फिर आपकी समझ आप ही समझ लीजिएगा कि आपको है। तो यहाँ पे देखिए आपके विषय में बातें काफ़ी सारी की है उन्होंने कि ये निबंध में क्या है, तो ये सारे निबंध के महत्वपूर्ण कथन हैं। अब उनका अगला निबंध है प्रताप नारायण मिश्र जी का धोखा, इसके देख लेते हैं महत्वपूर्ण कथन। इन दो अक्षरों में भी न जाने कितनी शक्ति है कि इनकी लपेट से बचना यदि निरा असंभव ना हो तो भी महाकठिन तो अवश्य है। अगला है, यदि हम कहें कि ईश्वर भी धोखे से अलग नहीं तो आयुक्त ना होगा, क्योंकि ऐसी दशा में यदि वह धोखा खाता नहीं तो धोखे से काम अवश्य लेता है। अगला है, जब तक भ्रम है तभी तक संसार है, वरन संसार का स्वामी भी तभी तक है, फिर कुछ भी नहीं, और कौन जाने हो तो हमें उससे कोई काम नहीं। परमेश्वर सबका भरम बनाए रखे, इसी में सब कुछ है। जहाँ भरम खुल गया वहीं लाख की भलमसी खाक में मिल जाती है। अगला है, एक रीति से यह कहना झूठ भी नहीं जान पड़ता, क्योंकि जिसके अस्तित्व का कोई प्रत्यक्ष प्रमाण नहीं है उसके विषय में अंतगात गत्वा यो ही कहा जा सकता है। इसी प्रकार स्वर्ग नरकादि के सुख दुखादि का होना भी नास्तिकों ही के मत से नहीं, किंतु बड़े बड़े आस्तिकों के सिद्धांत से भी अविदित सुख दुख निर्विशेष स्वरूप के अतिरिक्त कुछ समझ में नहीं आता। <coughs> आगे है, ऐसी दो बात सोचने से गोस्वामी तुलसीदास का गो गोचर जह जह लगी मन जाई, सो मैं मा, सो सब माया जाने हूँ भाई, और सूरदास जी का माया मोहिनी मन हरन कहना प्रत्यक्ष यथा तया जान पड़ता है, सच्चा जान पड़ता है। फिर हम नहीं जानते कि धोखे को लोग गलत क्यों पुकारते हैं। तो एक छोटा सा शब्द धोखा को उन्होंने बहुत ही विस्तार से इस निबंध में बता रखा है। आप चाहे तो विस्तार पूर्वक उस निबंध को भी पढ़ सकते हैं, मेरे चैनल पे भी आपको मिल जाएगा। अगला कथन है, जो धोखा खाता है वह अपना कुछ न कुछ गवा बैठता है और जो धोखा देता है उसकी एक न एक दिन कलई खुले बिना नहीं रहती है। और हानि सहना व प्रतिष्ठा खोना दोनों बातें बुरी है, जो बहुधा इसके संबंध में हो ही जाया करती है। इसी से साधारण श्रेणी के लोग धोखे को अच्छा नहीं समझते, यद्यपि उससे बच नहीं सकते, क्योंकि जैसे काजल की कोठरी में रहने वाला बेदाग नहीं रह सकता, वैसे ही भ्रमात्मा भवसागर में रहने वाले अल्प सामर्थी जीव का भ्रम से सर्वथा बचा रहना असंभव है और जो इससे बच नहीं सकता उसकी निंदा करना नीति विरुद्ध है। अगला है, परोपकार को कोई बुरा नहीं कह सकता, पर किसी को सब कुछ उठा दीजिए तो क्या भीख मांग के प्रतिष्ठा अथवा चोरी करके धर्म खोइएगा व भूखों मर के आत्महत्या के पाप भागी होइएगा। यूं ही किसी को सताना अच्छा नहीं कहा जाता है, पर यदि कोई संसार का अनिष्ट करता है तो उसे सजा के राजा से दंड दिलवाइए व आप ही उसका दमन कर दीजिए तो अनेक लोगों के हित का पुण्य लाभ होगा। अगला है, किसी को धोखा देना हो तो इस रीति से दो कि तुम्हारी चालबाजी कोई भाप ना सके और ये और तुम्हारा बलि पशु यदि किसी कारण से तुम्हारे हथकंडे ताड़ भी जाए तो किसी से प्रकाशित करने के काम का ना रहे। अगला है, धोखा खा के धोखेबाज का पहचाना पहचानना साधारण समझ वाले का काम है। इससे जो लोग अपनी भाषा, भोजन, भेष, भाव और भ्रातृत्व को छोड़कर आप से भी छुड़वाया चाहते हो, उनको समझे रहिए कि स्वयं धोखा खाए हुए हैं और दूसरों से को धोखा दिए चाहते हैं। धोखे से उत्पन्न होने वाली विपत्तियों से बचे रहिएगा, नहीं तो हमें क्या अपनी कूपमती का फल अपने ही आंसुओं से धो और खा, क्योंकि जो हिंदू होकर ब्रह्म वाक्य नहीं मानता वह धोखा खाता है। अगला है, अगले लोग कह गए हैं कि आदमी कुछ खो के सीखता है, अर्थात धोखा खोए बिना आजकल अक्ल नहीं आती। और बेईमानी तथा नीति कुशलता में इतना ही भेद है कि जाहिर हो जाए तो बेईमानी लगती है और छिपी रहे तो बुद्धिमानी लगती है। तो इस प्रकार से जो है इस निबंध के महत्वपूर्ण कथन है। आगे है, साहित्य जनसमूह के हृदय का विकास है। ये बालकृष्ण भट्ट जी का निबंध है। इसके महत्वपूर्ण कथनों पर चर्चा करते हैं। प्रत्येक देश का साहित्य उस देश के मनुष्यों के हृदय का आदर्श रूप है। जो जाति जिस समय जिस भाव परिपूर्ण या परिलुप्त रहती है, वे सब उसके भाव या उस समय के साहित्य की समालोचना से अच्छी तरह प्रकट हो सकते हैं। मनुष्य के संबंध में इस अनुल्लंघनीय प्राकृतिक नियम का अनुसरण प्रत्येक देश का साहित्य भी करता है, जिसमें कभी को क्रोधपूर्ण भयंकर गर्जन, कभी को प्रेम का उच्छ्वास, कभी को शोक और परिताप जनित हृदय विकारी करुणा निस्वप्न, कभी को वीरता गर्व से दर्प में भरा हुआ सिंहनाद, कभी तो भक्ति के उन्मेष से चित्त की द्रवता का बाहुबल के परिणाम अश्रुपात आदि अनेक प्रकार के प्राकृतिक भावों का उद्गार देखा जाता है। साहित्य यदि जनसमूह के चित्त को चित्रपट कहा जाए तो संगत है। तो ये कथन जो है कई बार परीक्षा में पूछा गया है कि किनके द्वारा कहा गया है और किस निबंध का है। <coughs> किसी देश का इतिहास पढ़ने से केवल बाहरी हाल हम उस देश का जान पाते हैं, पर साहित्य के अनुशीलन से कौम के सब समय समय के आभ्यंतरिक भाव हमें परिपुष्ट हो सकते हैं। हमारे पुराने आर्यों का साहित्य वेद है। उस समय आर्यों की शैशवावस्था थी। बालकों के समान जिनका भाव भोलापन, उदार भाव, निष्कपट व्यवहार भेद वेद के साहित्य को एक विलक्षण तथा पवित्र माधुर्य प्रदान करते हैं। किसी को किसी कारण से किसी प्रकार का आश्वस्त न था। आपस में एक दूसरे के साथ अब का सा बनावट कुटिल बर्ताव न था। उस समय के उनके साहित्य वेद में भी कृत्रिम भक्ति, कृत्रिम सौहार्द, कपट वृत्ति, बनावट और चुना चुनी ने स्थान नहीं पाया। उन आर्यों का धर्म अब के समान गला घोटने वाला न था। सबके साथ सबकी खान पान द्वारा सहानुभूति रहती थी।
अगला है, आर्यों को ईश्वर के विषय में जो जो भाव उदय हुए हैं वे ही सब नए प्रकार का साहित्य उपनिषद के नाम से कहलाए। जब इन आर्यों की समाज अधिक बढ़ी और लोगों की रीति नीति और बर्ताव में विभिन्नता होती गई, तब सबको एकता के सूत्र में बद्ध कर रखने के लिए और अपने अपने गुण कर्म से लोग चल विचल हो सामाजिक नियम को जिसमें किसी प्रकार की हानि ना पहुंचाए, इसलिए स्मृतियों के साहित्य का जन्म हुआ। अगला है, यहाँ तक जो साहित्य हुए यद्यपि वेद की भाषा का अनुकरण उनमें होता गया, परंतु नित्य नित्य उनकी भाषा अधिक अधिक सरल, कोमल और परिष्कृत होती गई, तथापि इनकी गणना वैदिक भाषा में ही की जाती है। अगला है, इस वेद और लोक के अलग अलग भेद से साबित होता है कि संस्कृत किसी समय प्रचलित भाषा थी जो बोल लोगों के बोलचाल के बर्ताव में लाई जाती थी। अगला है, विचित्र कल्पना और प्रकृति के यथार्थ अनुकरण में चिरंतन वृद्धि वाल्मीकि के समान होमर तथा मिल्टन किसी किसी अंश में नहीं बढ़ने पाए, जिनकी कविता के प्रधान नायक श्री राम चंद्र आर्य जाति के प्राण, दया के अमृत सागर, गांधीर्य और पौरुष दर्प की मानो सजीव प्रतिकृति थे। अगला है, काल के परिवर्तन की कैसी महिमा है जो अपने साथ ही साथ मानुषी प्रकृति के परिवर्तन भी बहुत कुछ असर पैदा कर देता है। अगला है, कालिदास की एक एक उपमा पर और भवभूति, भारवी, श्रीहर्ष, बाण की एक एक छटा पर वेद का उम्दा से उम्दा सूक्त, जिनमें हमारे पुराने आर्यों ने मरपच साहित्य की बड़ी भारी कारीगरी दिखलाई है, न्यौछावर है। अगला है, हमारी विद्यमान छिन्न भिन्न दशा जिसके कारण हजार हजार चेष्टा करने पर भी जातीयता हमारे में आती ही नहीं, सब पुराण की ही कृपा है। जब तक शुद्ध वैदिक साहित्य हम लोगों में प्रचलित था तब तक जातीयता के दृढ़ नियमों में जरा भी अंतर नहीं होने पाया था। अगला है, ब्राह्मण तंत्र के पठन पाठन से बहुत जल्द पतित हो सकता है। यह जो किसी स्मृतिकार का मत है, हमें भी कुछ कुछ संयुक्त मालूम होता है। बहुत से पुराण तंत्रों के बाद बने, उनमें भी तांत्रिकों का सिद्धांत पुष्ट किया गया है। अगला कथन है, हमारी एक हिंदू जाति के असंख्य टुकड़े होते गए, यहाँ तक खंड हुए कि अब तक नए नए धर्म और मत प्रवर्तक होते ही जाते हैं। ये टुकड़े जितना वैष्णवों में अधिक है उतना शैव शाक्तों में नहीं, और आपस में एक दूसरे के साथ मेल और खान पान जितना कम इनमें है उतना औरों में नहीं। राम के उपासक कृष्ण के उपासक से लड़ते हैं, कृष्ण के उपासक राम उपासक से इत्तेफाक नहीं रखते। कृष्ण उपासक में भी सत्य सत्यानुसीन सीन अनंतता ऐसी आड़े आई है कि वह यह इनके आपस ही में बड़ा खटपट लगाए रहती है। अगला है उर्दू, इसकी ऐसी रेड़ मारे हिंदी, तुलसी, सूर इत्यादि कवियों की पद्य रचना के अतिरिक्त और कहीं मिलती हुए भी नहीं। प्रसंग प्राप्त अब हमें यहाँ उर्दू के साहित्य की समालोचना का भी है शुद्ध अवसर प्राप्त हुआ है, किंतु यह विषय अत्यंत ऊब पैदा करने वाला हो गया है, सो इसे यहीं समाप्त करते हैं। तो इस प्रकार से ये निबंध के कथन थे। अब बात करते हैं शिव शंभू के कथन चिट्ठे, जो कि बाल मुकुंद गुप्त जी का है, तो इसके भी आते ही रहते हैं। तो इसके बारे में जो शॉर्ट डिस्क्रिप्शन है, निबंधों के बारे में संक्षिप्त विवरण, उसके ऊपर अलग से वीडियो है। तो सबसे पहले अगर आप उन निबंधों के बारे में एक शॉर्ट जानना चाहते हैं तो उसको देखिएगा। अभी यहाँ पे सिर्फ कथन मैं डिस्कस कर रही हूँ और जो इन निबंधों का जो संक्षिप्त विवरण है वो मैं पहले ही बता चुकी थी, तो आप उस वीडियो को भी देख लीजिएगा ताकि समझने में और आसानी रहे। इस निबंध से रिलेटेड जो भी छोटे पॉइंट्स हैं वो मैंने उसमें बता दिए, छोटे और महत्वपूर्ण हैं। तो इतना पढ़ लेंगे तो आपका ये टॉपिक जो है निबंध वाला कंप्लीट हो जाएगा। अगला है आठ करोड़ प्रजा के गिरगिरा कर विच्छेदन न करने की प्रार्थना पर आपने ज़रा भी ध्यान नहीं दिया। विचारिए तो क्या शान आपकी इस देश में थी और अब क्या हो गई। कितने ऊंचे होकर आप कितने नीचे गिरे। आपके और यहाँ के निवासियों के बीच में तीसरी शक्ति और भी है। तो जैसे कि आप जानते हैं कि ये पत्र जो है बालमुकुंद गुप्त जी ने जो है चिट्ठे कह ले, पत्र कह ले, जो उस समय का वाइसराय लॉर्ड कर्जन था उसको उसने लिखा था उनको। तो यहाँ पे जो है जो उस का जो कथन है चिट्ठे का, वही आपको यहाँ इसमें देखने को मिलेगा। काफ़ी सारे जो है उसी पद से जो है पूछे गए हैं, कहे गए हैं। क्या आंख बंद करके मनमाने हुक्म चलाना और किसी की कुछ न सुनने का नाम ही शासन है? अगला है वो दिन रात यही बात मनाते थे कि जल्द श्रीमान यहाँ पधारे। अगला है हाकिमों के साथ हाथ मिलाने की उसकी हैसियत नहीं, उसकी हाँ में हाँ मिलाने की उसकी ताब नहीं। वह एक कपर्दक शून्य घमंडी ब्राह्मण है। हे राजप्रतिनिधि, क्या उसकी दो चार बातें सुनिएगा? देखिए अपने विषय में उन्होंने ये चीज़ कही है। अगला है जिस पद पर आप आरूढ़ हुए हैं वह आपकी मौरूसी नहीं, नदी नाव संयोग की भांति है। आपके हाथ में कुछ दिन और कुछ करने की शक्ति है, लेकिन my Lord, क्या आप भी चाहते हैं कि आपके आसपास एक वैसी ही मूर्ति लॉर्ड लैंसडॉन जैसी खड़ी हो? यदि आपको मूर्तियां ही स्थापित करनी है तो आइए आपको मूर्तियां दिखा दे।
वह देखिए एक मूर्ति जो किले के मैदान में नहीं है पर भारतवास भारतवासियों के हृदय में बनी हुई है। पहचानिए इसे। इस वीर पुरुष ने मैदान की मूर्ति से इस देश के करोड़ों गरीबों के हृदय में मूर्ति बनाना अच्छा समझा। यह लॉर्ड रिपन की मूर्ति है। तो लॉर्ड रिपन ने जो है देशवासियों के लिए काम किया, लेकिन जो लॉर्ड कर्जन था वो अपनी क्रूरता के कारण जो है चर्चित में आया, तो उसी से परेशान होकर जो है ये चिट्ठे उन्होंने लिखे हैं। अगला है, सच मानिए कि आपने इस देश को कुछ नहीं समझा, खाली समझने की शेखी में रहे और आशा नहीं कि इन अगले कई महीनों में कुछ समझे, किंतु इस देश ने आपको खूब समझ लिया और अधिक समझने की ज़रूरत नहीं। भारत के राजा अब आपके हुक्म के बंदे हैं। उनको लेकर चाहे जुलूस निकालिए, चाहे दरबार बनाकर सलाम कराइए, चाहे उन्हें विलायत भिजवाइए, चाहे कलकत्ते बुलवाइए, जो चाहे सो करिए, वे हाजिर है। समुद्र अंग्रेजी राज्य का मल्लाह है। पहाड़ों की उपत्यकाएं बैठने के लिए कुर्सी मोड़े, बिजली कले चलाने वाली दासी और हजारों मील खबर लेकर उड़ने वाली दूरी इत्यादि इत्यादि। अगला है, विक्रम अशोक और अकबर के साथ यह भूमि नहीं गई। औरंगजेब अलाउद्दीन इसे मुट्ठी में दबाकर नहीं रख सके। महमूद, तैमूर और नादिर इसे लूट के माल के साथ ऊँटों और हाथियों पर लाद कर ना ले जा सके। आगे भी यह किसी के साथ नहीं जाएगी, चाहे कोई कितनी ही मजबूती क्यों ना करे। अगला है, आशा से बंधा यह संसार चलता है। रोगी को रोग से, कैदी को कैद से, ऋण को ऋणी से, ऋणी को ऋण से, कंगाल को कंगाली से। इस प्रकार हर एक क्लेशित व्यक्ति को एक न एक दिन अपने क्लेश से मुक्त होने की आशा होती है। यहाँ तो यह तो यहाँ के नमक की तासीर है। यहाँ का नमक खाकर विचार बुद्धि खो जाती है, दया और हृदय भाग जाती है, उदारता उड़न छू हो जाती है। आंखों पर पट्टी बांधकर, कानों में टीटे ठोक कर, नाक में नकेल डालकर आदमी को जिधर तिधर घसीटे फिरता है। उसके मुख से खुल्लम खुल्ला इस देश की निंदा कराता है। आदमी के मन में वह <coughs> नमक यही जमा देता है कि जहाँ का खाना वहाँ की खूब निंदा करना और अपनी शेखी मारते जाना। अगला है, माय लॉर्ड, वे कर्मवादी हैं। यह यह यही वह यही समझते हैं कि किसी का कोई दोष नहीं, जब हमारे पूर्व कर्मों का दोष है। हाय हाय, ऐसी प्रजा को आप धूर्त कहते हैं। अगला है, महानगर की लाखों प्रजा भेड़ों और सुअरों की ही भांति सड़े गंदे झोपड़ों में पड़ी लौटती है। उनके आसपास सड़ी बदबू और मैले सड़े पानी के नाले बहते हैं। कीचड़ और कूड़े के ढेर चारों ओर लगे हुए हैं।
उनके शरीर पर मैले कुचैले फटे चीथड़े लिपटे हुए हैं। ऐसी विपन्नता अवस्था में भारत की प्रजा क्या कहकर अपने राजा और उसके प्रतिनिधि को संबोधन करे? क्या यो कहे कि जिस ब्रिटिश राज्य में हम अपनी जन्मभूमि में एक अंगुल भूमि के अधिकारी नहीं, जिसमें हमारे शरीर को फटे चीथड़े भी नहीं जुड़े और ना कभी पापी पेट को पूरा भर भोजन मिला, उसकी जय हो। तो देखिए, इस पंक्तियों में एक तरफ उन्होंने भारत की विपन्नता और जो राज्य व्यवस्था थी कि ना राजा को फिक्र है, ना जो वो ब्रिटिश शासन आया है उसको उनकी फिक्र है। अगला है, इस संसार के आरंभ में बड़ा भारी पार्थक्य होने पर भी अंत में बड़ी भारी एकता है। समय अंत में सबको अपनी मार्ग पर ले आता है। देशपति राजा और भिक्षा मांगकर पेट भरने वाले कंगाल का परिणाम एक ही होता है। कितने ही शासक और नरेश पृथ्वी पर हो आए, आज उनका कहीं पता निशान नहीं है। थोड़े दिन अपनी नौबत बजा चले गए। अगला है, अपने शासनकाल का नाटक घोर दुखांत है और अधिक आश्चर्य की बात यह है कि दर्शक तो क्या स्वयं सूत्रधार सूत्रधार भी नहीं जानता कि उसने जो खेल सुखांत समझकर खेलना प्रारंभ किया था वह दुखांत हो जाएगा। यानी सबको एक दिन जो है वहाँ से जाना है, परिस्थिति का किसी को भी पता नहीं है। आपके इस प्रकार के कारनामों से भारतीयों के मन में यह बात जम गई है कि अंग्रेज़ों से भक्तिभाव करना वृथा है, प्रार्थना करना वृथा है और उनके आगे रोना गाना वृथा है। दुर्बल की वह नहीं सुनते। जब से अंग्रेजी राज्य आरंभ हुआ है तब से इन गुणों में आपकी बराबरी करने वाला एक भी बड़ा लाट इस देश में नहीं आया। भारतवर्ष की बहुत सी प्रजा के मन में धारणा है कि जिस देश में जल न बरसता हो, लॉर्ड कर्जन पर्दापण करे तो वर्षा होने लगती है और जहाँ के लोग अति वर्षा और तूफान के तंग में हो वह कर्जन के जाने से स्वच्छ सूर्य निकल आता है। अगला है, जिनके बाप दादा भीड़ की आवाज़ सुनकर डर जाते थे, जिनको स्वयं चाकू से कलम का डंक काटते भय लगता था, उन्हें सरकार ने राय बहादुर बनाया है। तो ये इस निबंध के कथन थे। अगला निबंध है धर्म और समाज, चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी के द्वारा। इस निबंध में जो है आपको धर्म और समाज यानी ये किस प्रकार से जुड़ा हुआ है और क्या चीज़ जो है हमें धर्म से संबंधित होनी चाहिए, इन सब विषयों पे चर्चा की गई है। कुछ तो आप ऐसे पता लगा सकते हैं जो इनके नाम हैं उसके आधार पर आप देख लीजिएगा कि क्या चीज़ें आ सकती है इसमें, क्योंकि इतना फिर भी मैंने काफ़ी झाड़ दिया है तो इनको ज़रूर देख लीजिए।
प्राचीन और नवीन अथवा पूर्व और पश्चिम, इन दोनों के संघर्ष से यह प्रश्न उत्पन्न हुआ। पूर्वी सभ्यता सदा से धर्म की पक्षपातिनी रही है और उसने धर्म को समाज में सबसे ऊंचा स्थान दिया है। पश्चिमी सभ्यता इस समय चाहे उसकी विरोधिनी ना हो, पर उससे उदासीन अवश्य है और कम से कम समाज की उन्नति के लिए वह उसे आवश्यक नहीं समझती। सभ्यता और उन्नति के युग में पश्चिम निवासियों को यदि धर्म पर वह श्रद्धा नहीं है जो उनके पूर्वजों की थी, तो वह सकारण है। यद्यपि पूर्वापेक्षा अब उनके धर्म का भी बहुत कुछ संस्कार हो गया है और शिक्षा की उन्नति के साथ साथ जिसमें यूरोप और अमेरिका ने सबसे अधिक भाग लिया है, उनके धर्म में भी सहिष्णुता, स्वतंत्रता और उदारता की मात्रा में बढ़ गई है। तथापि धर्मवाद के परिणाम स्वरूप जो कड़वे फल उनको चखने पड़े हैं, उन्होंने अपने उनको धर्म की सीमा नियत कर देने के लिए बाधित किया। अगला है, हम हिंदू होकर सब कुछ छोड़ सकते हैं पर धर्म को किसी अवस्था में नहीं छोड़ सकते। अगला है, हम भी यदि इस जातीय उन्नति की दौड़ में भाग लेना चाहते हैं तो धर्म की कोई ऐसी सीमा नियत कर दें जिससे आगे यह अपने पैर ना फैला सके। अगला है, यदि धर्म को उनके वास्तविक रूप में देखा जाए तो वह कदापि उपेक्षणीय नहीं हो सकता। यद्यपि विदेशियों के संसर्ग से या हमारे दौर्भाग्य से यहाँ भी धर्म का विधेय वह नहीं कर सका जो प्राचीन काल में था। हमें यह कहने में कुछ भी संकोच नहीं कि सभ्यता के आदि गुरु आर्यों का धर्म मतवाद से सर्वथा पृथक है। अगला है, यदि हमारे धर्म की भी ऐसी अवस्था हो और वह वास्तव में मतवाद का प्रवर्तक हो, तब तो हमको भी कृतज्ञता के साथ उनकी यह सलाह मान लेनी चाहिए और यदि ऐसा नहीं है तो हमें धर्म का वास्तविक तत्व उन्हें समझाना चाहिए। मत या संप्रदाय के अर्थ में धर्म का शब्द प्रयोग करना भी हमने अधिकतर विदेशियों से ही सीखा है। जब विदेशी भाषाओं के मजहब, रिलीजन शब्द आदि यहाँ प्रचलित हुए, तब भूल से या स्पर्धा से हम उनके स्थान में धर्म शब्द का प्रयोग करने लगे। परंतु हमारे प्राचीन ग्रंथों में जो विदेशियों के आने के पूर्व रचे गए थे, कहीं पर भी धर्म शब्द मत, विश्वास या संप्रदाय के अर्थ में प्रयुक्त नहीं हुआ है। अगला है, बिना संदेह के किसी बात का निर्णय नहीं हो सकता, अतएव अपनी कल्पना शक्ति से संदेह उठाकर पुनः विचार शक्ति से उसका निर्णय करने में जो समर्थ है वही मनुष्य है। संसार में सिवाय असभ्य और वन्य लोगों के और कौन ऐसा मनुष्य होगा जिसको ऐसे धर्म की आवश्यकता ना होगी जो उसको मनुष्य बनाता है।
उसका धर्म तेज न रहे फिर कोई उसे अग्नि नहीं कहता। ऐसे ही मनुष्य यदि अपने धर्म को त्याग दे तो फिर केवल आकृति और बनावट उसकी मनुष्यता की रक्षा नहीं कर सकती। अगला है, मनुष्य के लिए प्रत्येक दशा में अपने कर्तव्य का पालन करना ही सर्वोपरि है। अपने कर्तव्य से उदासीन होकर दूसरों का अनुकरण करना, चाहे वे श्रेष्ठ भी हों, अनाधिकार चर्चा में है। अगला है, संसार के समस्त संसार के और समस्त विषयों में हम विचार शक्ति का उपयोग कर सकते हैं, पर केवल धर्म की एक ऐसी ऐसा सुरक्षित विषय है जिसमें आंखें बंद करके दूसरों के पीछे चलना चाहिए। यदि इसकी कोई सीमा नियत होती तब भी गनीमत थी, पर अब इस दशा में जबकि इसकी अबाध सत्ता है, कोई भी विषय हमारे लिए ऐसा नहीं रह जाता जिससे हम स्वच्छंद विचरण कर सकें। हमारे देश के नेता राजनीतिक स्वतंत्रता के लिए तो फड़फड़ा रहे हैं, पर यह धार्मिक परतंत्रता जो हमें खुली हवा में सांस भी नहीं लेने देती, उनकी दृष्टि में ज़रा भी नहीं खटकती। धर्म हमारे स्वभाव या कर्तव्य का बोधक है, जैसा कि हम अपना अभिप्राय प्रकट कर चुके हैं। तब तो वह हमसे और हम उनसे किसी दशा में भी पृथक नहीं हो सकते। अगला कथन है, जिस प्रकार पश्चिम वासियों ने धर्म की सीमा नियत करके अपने सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक और औद्योगिक क्षेत्र में उसका प्रतिबंध हटा दिया, ऐसा ही हमको भी करना चाहिए, अन्यथा ये भ्रमात्मक विश्वास अपने साथ हमको भी ले डूबेंगे। आप डूबनते वामन्ना ले डूबे जजमान। अगला है, जैसे वृक्ष का धर्म जड़ता और पशु का धर्म पशुता कहलाती है, ऐसे ही मनुष्य का धर्म मनुष्यता है। वह मनुष्यता किसी वस्तु पर अवलंबित है, इसमें किसी का मतभेद नहीं हो सकता कि मनुष्यता का आधार बुद्धि है। बुद्धि की दो शाखाएं हैं, एक कल्पना शक्ति और दूसरी जो है विचार शक्ति। अगला जो निबंध है वो है कवि कर्तव्य, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का। चलिए इसके महत्वपूर्ण कथन देखते हैं। इसमें है, कवि कर्तव्य से हमारा अभिप्राय हिंदी के कवियों के कर्तव्यों से है। समय और समाज की रुचि के अनुसार सब बातों का विचार करके हम यह लिखना चाहते हैं कि कवि का कर्तव्य क्या है। गद्य और पद्य दोनों ही में कविता हो सकती है। यह समझना अज्ञान की पराकाष्ठा है कि जो छंदोबद्ध है सभी काव्य है। कविता का लक्षण जहाँ कहीं पाया जाए, चाहे वह गद्य हो चाहे ये पद्य में, वही काव्य है। धनाक्षरी और सवैया आदि लिखने वाले कुछ कवियों की कविता में कभी-कभी अनेक निरर्थक शब्द आ जाते हैं। कभी-कभी शब्दों के ऐसे विकृत रूप प्रयुक्त हो जाते हैं कि उनका अर्थ ही समझ में नहीं आता। शब्दों के बिगाड़ने से उनके बिगड़े हुए रूप पढ़ने वालों के कान में खटकते हैं और जिस अर्थ में वे प्रयुक्त होते हैं उस अर्थ की वे कभी-कभी पोषकता भी नहीं करते।
कविता का विषय मनोरंजक और उपदेशजनक होना चाहिए। यमुना के किनारे केली कौतूहल का अद्भुत अद्भुत वर्णन बहुत हो चुका। न परिकियाओं पर प्रतिबंध प्रबंध लिखने की अब कोई आवश्यकता है और न स्वीकियाओं को गतागत ही के पहेली बुझाने की। अगला है, अभ्यास करते समय शायद, अभ्यास करते करते शायद कभी किसी समय से वे इससे अधिक योग्यता दिखलाने में समर्थ हो और दंडी कवि के कथानुसार शायद कभी वाग्देवी उन पर सचमुच ही प्रसन्न हो जाए। नायिका के हाव भाव के वर्णन का अभ्यास करने वाले पर भी सरस्वती की कृपा हो सकती है, परंतु तदर्थ उसकी उपासना न करने ही अच्छा है। अगला है, समस्या पूर्ति के लिए असामान्य कौशल और प्रबल प्रतिभा की आवश्यकता है। इस समय प्रतिभा का पूरा पूरा विकास बहुत कम देखा जाता है, इसलिए समस्याओं की पूर्ति भी प्रायः अच्छी नहीं होती। हमारी यह सम्मति है कि समस्या पूर्ति के विषय को छोड़कर अपनी अपनी इच्छा के अनुसार विषयों को चुनकर कवि को यदि बड़ी ना हो सके तो छोटी सी छोटी स्वतंत्र कविता करनी चाहिए, क्योंकि इस प्रकार की कविताओं का हिंदी में अभाव है। तो इस पूरे निबंध में आपको कवि के कर्तव्यों के बारे में बताया गया है कि कवियों को जो है किस प्रकार से अपनी रचनाएं करनी चाहिए, कविता करनी चाहिए। अगला है, इस समय कवियों का एक दल कवि समाजों और कवि मंडलों बद्ध होकर समस्या पूर्ति करने में व्यग्र हो रहा है। इन मूर्तिकारों में से कुछ को छोड़कर शेष कविता के नाम की भी बड़ी ही अवहेलना कर रहे हैं। अगला है, एक शीशी में भरे हुए इत्र को जब दूसरी शीशी में डालने लगते हैं तब डालने में ही पहले कठिनता उपस्थित होती है, और यदि बिना दो चार बूंद इधर उधर टपके वह शीशी में चला भी गया तो इस उलटफेर में उसके सुवास का विशेषांग अवश्य उड़ जाता है। अगला है, एक भाषा की कविता का दूसरी भाषा में अनुवाद करना मूल कवि का अपमान है, क्योंकि अनुवाद के द्वारा उनके गुणों का ठीक ठीक परिचय न होने के कारण पढ़ने वाले की दृष्टि में वह हीन हो जाता है। इसलिए किसी पुस्तक का आर, अनुवाद आरंभ करने के पहले अनुवादक को अपनी योग्यता का विचार कर लेना नितांत आवश्यक है। अगला है, सच है कि जो अच्छा कवि है वही अच्छा अनुवादक है, अनुवाद करने में समर्थ हो सकता है, दूसरा नहीं, परंतु अच्छा कवि होना भी दुर्लभ है। अगला है, स्वाभाविक कवि भी एक प्रकार के अवतार है। इस पर कदाचित कोई प्रश्न करे कि अकेले कवि ही क्यों अवतार माने गए और लेखक इस पर न बिठाए गए। तो यह कहा जाता है कि लेखक का समावेश कवि में है, पर कवियों में कुछ ऐसी विशेष शक्ति होती है जिसके कारण उनका प्रभाव लोगों पर बहुत पड़ता है। अगला है, हिंदी के जितने कवि प्रसिद्ध हैं उन्होंने देश, काल, अवस्था और पात्र के अनुसार ही कविता की है। दूसरे देशों और दूसरी भाषाओं के कवियों का नाम लेने की यहाँ आवश्यकता नहीं, क्योंकि हिंदी के पूर्ववर्ती कवियों ने समय समय पर अपने कर्तव्य को समझा है और उसका पालन भी किया है। अगला है, कवि की कल्पना शक्ति तीव्र होती है। इस कल्पना शक्ति के द्वारा वह कठिन बातों को ऐसे अनोखे ढंग से सबके सामने रखता है कि वे सहज ही समझ में आ जाती है। इसी शक्ति से वह अनजाने हुए पदार्थों का दृश्यों का चित्र इतना मनोहर खींचता है कि पढ़ने या सुनने वाले एकाग्रचित हो जाते हैं और उस बात पर प्रेमपूर्वक विचार करते हैं। अगला है, कविता लिखते समय जो जो भाव कवि के हृदय में उदित होते हैं वही भाव पढ़ने वाले के हृदय में उत्पन्न हो सकते हैं। इसके लिए पढ़ने वाला सहृदय होना चाहिए, नहीं तो भैंस के आगे बीन बजने लगेगी। यदि स्वतः कवि में सहृदयता ना हो तो फिर उसका भ्रम ही वृथा है। अगला है, हिंदी कवि की का कर्तव्य यह है कि वह लोगों की रुचि का विचार रखकर अपनी कविता ऐसी सहज और मनोहर रचे कि साधारण पढ़े लिखे लोगों में भी पुरानी कविता के साथ साथ नई कविता पढ़ने का अनुराग उत्पन्न हो जाए। पढ़ने वालों के मन में नई नई उपमाओं, नए नए शब्दों और नए नए विचारों को समझने की योग्यता उत्पन्न करने वाला करना कवि ही का कर्तव्य है। अगला है, पूर्व वासना और अद्भुत प्रतिभा न उत्पन्न होने पर भी शास्त्र के अनुशीलन और यत्न के अभिनिवेश द्वारा उपासना की गई तो सरस्वती अनुग्रह अवश्य ही करती है। तो ये आज हम इतने ही निबंधों पे चर्चा करते हैं। अगले वीडियो में आपको और निबंधों पे चर्चा हो जाएगी। तो अगर इस टॉपिक में कोई समस्या हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि वीडियो के माध्यम से आपकी उस समस्या का समाधान कर सके। और वीडियो अच्छी लगी हो तो भी ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।